Hello friends, welcome to vbshrivastawa classes. हम इस वीडियो में Indian Polity जो M Laxmikant जी की बुक है उसके chapter 2 Making of Indian Constitution को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। हम इस चैप्टर को दो भाग में डिवाइड किए हैं, है ना, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए दो भाग में हमने इसे डिवाइड किया है, है ना। तो आइए पार्ट 1 को डिस्कस करते हैं। ओके, और इससे पहले जो चैप्टर है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, वो वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो है ना, Indian Polity की जो आपकी प्लेलिस्ट है उसकी लिंक आपको आई बटन पे है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। ओके, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है demand for constitution constituent assembly. Okay, इससे पहले वाले चैप्टर में जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है उस चैप्टर में हमने देखा कि मुगल्स के बाद कैसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, उसके बाद क्राउन, है ना, इंडिया पे रूल किया, है ना, 1773 से लेके, है ना, 1947 तक देखिए कि हम हम कैसे रूल किए जा रहे थे ब्रिटिशर्स के द्वारा। पहले तो उनकी एक प्राइवेट कंपनी हम पे रूल करती है, उसके बाद फिर अठारह सौ अंठावन के बाद क्या होता है, खुद ब्रिटेन की क्राउन क्या करने लगती है, हम पे रूल करने लगती है, है ना। फाइनली हम क्या होते हैं, आज़ाद होते हैं, है ना। तो जब हम आज़ाद होते हैं तो हमें क्या ज़रूरत पड़ती है, हमें एक कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि जब तक ब्रिटिश रूल ब्रिटिश रूल हम हम ब्रिटिशर्स हम पे रूल कर रहे थे तो वो रूल कहाँ से बना रहे थे, वो एक्ट कहाँ से बना रहे थे, वो किस आधार पे रूल कर रहे थे हम पे। तो उनकी खुद की जो पार्लियामेंट थी, उनकी खुद जो कॉन्स्टिट्यूशन थी, जो ब्रिटेन की कॉन्स्टिट्यूशन थी, उसके आधार पे वो लॉ बनाते थे और उसके आधार से ही हम पे रूल करते थे। लेकिन अब तो हम आज़ाद हो गए थे, है ना, तो अब हमें खुद को रूल करना था। जब खुद को रूल करना था तो हमें खुद को एक कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत पड़ी, है ना, है ना, तभी तो हम रूल कर पाएंगे ना उसके आधार पे ही। और इस, है ना, तो इसके लिए सबसे पहले जो है 1934 में, है ना, अब कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत पड़ी तो कॉन्स्टिट्यूशन तो बनानी ही पड़ेगी ना। तो कॉन्स्टिट्यूशन कौन बनाएगी, तो Constituent Assembly एक गठित होगी जो क्या करेगी, कॉन्स्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी, है ना। तो Constituent Assembly जो कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण करेगी, उसके फॉर्मेशन के लिए जो आइडिया थी वो 1934 में एम एन रॉय के द्वारा दिया गया था। एम एन रॉय जो कि कम्युनिस्ट मूवमेंट जो इंडिया में है उसके जन्मदाता हैं, है ना। इन्होंने ही बोला कि भारत में क्या बननी चाहिए, Constituent Assembly बननी चाहिए, जो क्या करेगी, कॉन्स्टिट्यूशन को बनाएगी और उसी कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर हम क्या करेंगे, रूल करेंगे, है ना। फिर 1935 में क्या देखने को मिलता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है हमारी, है ना, जब आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, स्ट्रगल फॉर इंडिया इंडिपेंडेंस, उस समय ओनली वन जो माना जाता था पार्टी वो इंडियन नेशनल कांग्रेस ही थी। तो इसने डिमांड किया Constituent Assembly का? 1935 में, है ना। ऑफिशियली ये डिमांड हुआ पहली बार आईएनसी के द्वारा, है ना, ताकि हम कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण कर सकें भारत का, है ना, क्योंकि आज़ादी की लड़ाई चरम पे सीमा पे थी, है ना, और ऐसा डिमांड किया जा रहा था कि अब हम हमें आज़ादी मिल जानी चाहिए, तो इसके लिए अब डिमांडें भी शुरू होने लगी Constituent Assembly की, है ना। 1938 में जवाहरलाल नेहरू आईएनसी के बिहाफ में, इंडियन नेशनल कांग्रेस के बिहाफ में ये बोले कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है इंडिया का वो फ्रेम होना चाहिए, और वो कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बनना चाहिए, तो बिना किसी बाहरी इंटरफेरेंस के। बाहरी इंटरफेरेंस बोलने का मतलब इसमें ब्रिटेन का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होगा, ये टोटली बनाया जाएगा इंडियंस के द्वारा, ओके। और इसको जो बनाया जाएगा वो जो Constituent Assembly होगी उसको एडल्ट फ्रेंचाइजी पे इलेक्ट किया जाएगा। उसमें मेंबर्स जो जाएंगे, जो Constituent Assembly के जो मेंबर्स होंगे उनका चुनाव कैसे होगा, तो एडल्ट फ्रेंचाइजी। एडल्ट फ्रेंचाइजी बोलने का मतलब क्या है, सार्वभौमिक मताधिकार, है ना, मतलब सभी को एक स्टैंडर्ड जैसे अभी रखा गया 18 प्लस जो भी है वो क्या कर सकता है, वोटिंग कर सकता है। तो वैसे इंडिया के सभी पॉपुलेशन जो इस एज के अबव है, है ना, पहले तो ये एज कितनी थी, 21 साल थी, है ना, इसको 1989 में कितना कर दिया गया, 18 प्लस कर दिया गया। 21 प्लस से जो भी ज़्यादा, 21 साल से जो भी ज़्यादा के पॉपुलेशन है भारत के, वो क्या करेंगे, है ना, मेंबर्स के लिए वोटिंग करेंगे, और वही मेंबर क्या होंगे, Constituent Assembly में आके बैठेंगे और वो क्या करेंगे, भारत के लिए कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण करेंगे। ऐसा जवाहरलाल नेहरू ने 1938 में कहा, ओके। फाइनली डिमांड क्या हुआ, ये डिमांड जो Constituent Assembly का इतने दिन से हो रहा था, 1934 में हुआ, एम एन रॉय जी ने किया, 1935 में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने ऑफिशियली किया, 1938 में हमारे जवाहरलाल नेहरू प्रथम प्रधानमंत्री जो बने बाद में, है ना, उन्होंने डिमांड करी। तो डिमांड जो है फाइनली एक्सेप्ट की गई ब्रिटिश Government के द्वारा, है ना, as a form of August offer in 1940, 1940 में अगस्त ऑफर के रूप में इस डिमांड को एक्सेप्ट कर दिया गया। और इसके लिए 1942 में एक क्रिप्स मिशन भारत भेजा गया, जिसके अध्यक्ष कौन थे, सर स्टैफोर्ड क्रिप्स, ठीक है, जो कि एक कैबिनेट के क्या थे, मेंबर थे, है ना, ब्रिटेन कैबिनेट के मेंबर थे, है ना। ये भारत में आए और भारत में एक प्रपोजल रखे कि वर्ल्ड वार में आप लोग हमारा साथ दे दीजिए, हम आपको क्या करेंगे, इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशन, है ना, एडप्ट करने के लिए, फ्रेम करने के लिए हम आपको क्या कर देंगे, वर्ल्ड वार टू के बाद आपको हम अलाउ कर देंगे, है ना। लेकिन, लेकिन आप जो रूल करेंगे वो ब्रिटेन क्राउन के अंडर करेंगे, मतलब एज ए डोमिनियन करेंगे, पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट आपको हम नहीं करेंगे, ओके। तो डोमिनियन स्टेटस की बात यहाँ पे करी गई।
डोमिनियन स्टेटस की बात करी गई क्रिस्प जी के द्वारा 1942 में। लेकिन क्रिस्प जी का जो प्रपोजल था, है ना, इसको रिजेक्ट कर दिया गया मुस्लिम लीग के द्वारा, क्योंकि मुस्लिम लीग, है ना, अभी तक क्या हुआ गया था, ये पूरी तरीके से पाकिस्तान के फेवर में आ गई थी और ये पूरी तरीके से डिमांड में थी कि हमें दो Constituent Assembly की ज़रूरत है, एक भारत के लिए और एक हमारा अलग पाकिस्तान के लिए। लेकिन क्रिस्प प्रपोजल क्या था कि एक ही Constituent Assembly बनेगी, है ना। तो क्रिस्प प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया गया मुस्लिम लीग के द्वारा, और एक सेक्शन के द्वारा अगर इसे रिजेक्ट कर दिया गया तो पूरी तरीके से इस मिशन को रिजेक्ट कर दिया गया और ये मिशन पूरी तरीके से फेल हो गया। फाइनली 1946 में कैबिनेट मिशन बनती है, है ना, कैबिनेट मिशन भारत आती है 24 मार्च 1946 को, इसमें जो मेंबर होते हैं Patrick Lawrence, sir Stafford Cripps और ए वी अलेक्जेंडर, ये भारत आते हैं। और ये दो Constituent Assembly की तो बात को ठुकरा देते हैं, लेकिन इन्होंने Constituent Assembly को के निर्माण के लिए, है ना, मान जाते हैं। इंडिपेंडेंट Constituent Assembly होगी, है ना, और आपको हम पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट कर देंगे, मतलब स्वतंत्र कर देंगे, है ना। इस बात पे जो है ना मुस्लिम लीग, है ना, सहमत हुई, है ना, और कैबिनेट जो मिशन रहा ये सक्सेसफुल रहा, है ना, और ये फाइनली अपने प्लान को मई सोलह उन्नीस सौ छियालीस को ये पब्लिश कर देते हैं। ओके, अगर हम बात करें कंपोजिशन की, अब अगर बात हो गई है कि अब Constituent Assembly बनेगी तो इसमें मेंबर्स कैसे होंगे, है ना, कॉन्स्टिट्यूएंट कैसे रहेगा, कैसा इसका कंपोजिशन रहेगा, उसकी बात अगर हम करें तो Constituent Assembly कॉन्स्टिट्यूट हुई 1946 में नवंबर में, है ना, कैबिनेट मिशन प्लान को फॉर्मुलेट करने के लिए। इसके फीचर्स की अगर हम बात करें, टोटल जो सीट इसमें देखने को मिली Constituent Assembly में वो कितनी थी, 389, 389 टोटल सीट यहाँ पे देखने को मिली। ओके, इसमें 296 जो सीट थी वो ब्रिटिश इंडिया, जो ब्रिटिश ब्रिटिश की जो, आ, जो ब्रिटिश इंडिया थी, है ना, जो 11 गवर्नर प्रोविंसेस थे, है ना, और, और कुछ चीफ कमिश्नरीज थी, इन टोटल्स की सीट मिलाई कितनी थी, दो सौ छियानवे सीटें थी। इसमें से दो सौ बानवे किसकी थी, गवर्नर्स प्रोविंसेस की थी, और चार किसकी थी, चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस की। चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस आज के हम यूनियन टेरिटरीज मान सकते हैं। जैसे यूनियन टेरिटरी डायरेक्टली कंट्रोल होता है सेंट्रल से, वैसे ही उस समय चीफ कमिश्नरीज था, है ना, और वहाँ से चार लोगों को सीट दिया गया। और जब गवर्नर्स प्रोविंसेस थे, ग्यारह जो प्रोविंसेस थे ब्रिटिश इंडिया की, उनमें से दो सौ बानवे मेंबर्स को इलेक्ट किया गया। ओके, और जो प्रिंसली स्टेट थे उनको तिरानवे सीट दी गई। ओके, तो 296 जिसमें से 294 किसको दिया गया, 11 गवर्नर्स प्रोविंसेस से मेंबर्स चुने गए, चार चीफ कमिश्नरीज प्रोविंसेस से चुने गए मेंबर, और 93 जो थे वो प्रिंसली स्टेट से चुने गए। ओके, अगर हम एक सीट पे अगर हम देखें तो एक सीट, आप देखिए ये जो सीटों का बंटवारा था कि किस जगह से कितने सीट है ना लिए जाएंगे, वो बेस्ड था टोटली पॉपुलेशन पे। जैसे अभी हमारा क्या होता है, जो कॉन्स्टिट्यूएंसी होता है वो पूरी तरीके से किस पे बेस्ड होता है, पॉपुलेशन पे। ओके, वैसे ही उस समय भी जो ये सीटें थी इसकी टोटल डिस्ट्रीब्यूशन जो हुई थी वो सीट पॉपुलेशन के आधार पे हुई थी। और रफली जो है ना एक सीट पे है ना एक मिलियन पॉपुलेशन पे एक सीट प्रोवाइड करी गई थी Constituent Assembly में, है ना। अगर रफली बात करें है ना, एक मिलियन पॉपुलेशन मतलब दस लाख लोगों पे एक सीटें है ना बनाई गई थी। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये जो सीट एलोकेशन किया गया था ब्रिटिश प्रोविंसेस में, है ना, जो ब्रिटिश प्रोविंस थी उसमें जो सीटों का एलोकेशन किया गया था वो डिवाइड किया गया था मुस्लिम, सिख और जनरल, है ना। जहाँ पे मुस्लिम बहुल थी वहाँ पे मुस्लिम सीट रिजर्व किए गए थे, जहाँ पे सिख्स थे सिख सीट रिजर्व किए गए थे, और जहाँ पे है ना इन दोनों की पॉपुलेशन नहीं थी है ना ज़्यादा, वहाँ पे जनरल सीटें रखी गई थी। तो मतलब जो सीटों का एलोकेशन हुआ था ब्रिटिश प्रोविंसेस में तो थ्री कैटेगरीज में हुआ था, एक मुस्लिम, दूसरे सिख और तीसरा जनरल। जनरल में मुस्लिम और सिख को छोड़ के बाकी सारी पॉपुलेशन आती थी। और हमने पहले ही बताया कि सीटों का एलोकेशन किस बेसिस पे हुआ था, पॉपुलेशन के बेसिस पे किया गया था। ओके, देखिए जो आ, है ना ये रिप्रेजेंटेशन हुआ प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली है ना प्रोविंसेस से मेंबर्स का, उसमें सभी कम्युनिटी के मेंबर्स शामिल थे वोटिंग में भी और एज ए मेंबर के रूप में भी, है ना। और ये जो वोटिंग हुआ मेंबर्स के चुनाव के लिए वो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब इनडायरेक्टली इलेक्ट किए गए ये लोग, है ना। अब इसको इसके लिए डायरेक्टली जनता ने वोट नहीं किया, लेकिन जो प्रोविंस में जो उनके द्वारा जो वो है ना वोट करके पहुंचाए गए थे मेंबर्स जो पहुंचाए गए थे, जैसे अभी इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का, प्रेसिडेंट के लिए इलेक्शन कौन करते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेंबर होते हैं स्टेट के। सेम वैसे ही उस समय जो अगर किसी प्रोविंस से इलेक्ट किया गया किसी भी मेंबर को as a member of constituent assembly, तो डायरेक्टली जनता के द्वारा इलेक्ट नहीं किया गया, वो किसके द्वारा किया गया, जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर थे उन्होंने उनका इलेक्ट किया। और सेम मेथड जो अभी प्रेसिडेंट के लिए यूज किया जाता है वही मेथड का यूज किया गया, proportional representation by a Mean of single, sorry कौन सी मेथड थी? Proportional representation by mean of single transferable vote, इसका यूज किया गया इलेक्ट करने के लिए जो ब्रिटिश प्रोविंस थे वहाँ से मेंबर्स को, है ना, किसके लिए? तो Constituent Assembly के लिए, है ना। और Constituent Assembly का काम क्या था कि वो भारत के लिए, आज़ाद भारत के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण करे। ओके, अगर इसकी नेक्स्ट फीचर की बात करें तो प्रिंसली स्टेट से ऐसा इलेक्शन कुछ नहीं हुआ, इनडायरेक्ट इलेक्शन नहीं हुआ। वहाँ से डायरेक्टली जो वहाँ के हेड थे, राजा थे जो, वो डायरेक्टली किसी भी इंसान को क्या कर सकते थे, किसी भी पर्सन को क्या कर सकते थे, Constituent Assembly में नॉमिनेट कर सकते थे, ऐसा पावर दिया गया। ओके, मतलब कुल मिला के अगर हम ये बात बोलें तो Constituent Assembly क्या थी, पार्सली इलेक्टेड थी और पार्सली नॉमिनेटेड थी, है ना। ब्रिटिश प्रोविंसेस से जो मेंबर्स आए वो तो इलेक्टेड होके आए, इनडायरेक्टली इलेक्टेड होके आए, लेकिन जो प्रिंसली स्टेट थे वहाँ से जो मेंबर्स थे वो क्या थे, नॉमिनेटेड थे। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें working of the constituent assembly की, तो है ना, अगर हम Constituent Assembly की पहली मीटिंग की बात करें तो 9 दिसंबर को देखने को मिला 1946 में। ओके, है ना, 9 दिसंबर 1946 को क्या हुआ, Constituent Assembly की पहली मीटिंग हुई। मुस्लिम लीग जो थी, है ना, आ, उसने पूरी तरीके से इसको बॉयकट किया, है ना, क्योंकि वो पूरी तरीके से डिमांड में थी कि अब हमको पाकिस्तान चाहिए। उनको, उनकी जो है ना पाकिस्तान की जो भूत थी पूरी तरीके से उनके सर पे सवार थी, और वो है ना इसको बॉयकट किए, है ना, इस मीटिंग को बॉयकट किए, है ना। इस वजह से जो हमारी टोटल स्ट्रेंथ थी Constituent Assembly को कितनी थी, 389। लेकिन फर्स्ट मीटिंग में कितने लोग प्रेजेंट हुए, 211, 211 लोग ही प्रेजेंट हो पाए। ओके, अगर हम बात करें है ना सच्चिदानंद सिन्हा जी की, जो कि सबसे ओल्डेस्ट मेंबर थे Constituent Assembly के, है ना, इनको टेम्पररी प्रेसिडेंट बनाया गया असेंबली का, है ना, फ्रेंच की प्रैक्टिस को फॉलो करते हुए। फ्रेंच में ऐसा प्रैक्टिस है कि जो ओल्डेस्ट मेंबर होंगे उनको टेम्पररी प्रेसिडेंट असेंबली का बनाया जाएगा। उसको ही फॉलो करते हुए डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि सबसे ओल्डेस्ट मेंबर थे, सबसे बुजुर्ग थे, है ना, सबसे, है ना, तो इनको Constituent Assembly का क्या बनाया गया, टेम्पररी प्रेसिडेंट बनाया गया। दो दिन बाद ग्यारह दिसंबर को, ग्यारह दिसंबर 1946 को क्या किया गया, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जो Constituent Assembly है उसका प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया। उसके साथ साथ ही H C Mukherjee and V T Krishnamachari ji को वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया असेंबली का। तो हम ये कह लें कि जो Constituent Assembly थी उसके दो वाइस प्रेसिडेंट थे, है ना।
नेक्स्ट अगर हम बात करें Objective Resolution की, तो Objective Resolution जो है, है ना, जैसे हमारे किताब में अगर हम किसी किताब को पढ़ते हैं तो उसमें क्या सब्जेक्ट है, क्या ऑब्जेक्टिव है, मतलब क्या उससे अचीव करना चाहते हैं, है ना, तो उसके लिए एक रेजोल्यूशन लाई गई, है ना, कि हम इस कॉन्स्टिट्यूशन से चाहते क्या हैं, इस कॉन्स्टिट्यूशन में है क्या, है ना, उसका निचोड़ मतलब एक सार, अगर हम बोले एक सार जो है ना आपका निचोड़ जो है वो Objective Resolution, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूएंट, जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इतनी लंबी चौड़ी है, है ना, तो उसको हम उस कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू हम क्या गोल अचीव करना चाहते हैं, है ना, उसके लिए एक Objective Resolution लाया गया कि मतलब हम चाहते क्या हैं, है ना। ये कब लाया गया? 13 दिसंबर 1946 को। किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, कि हम इस कॉन्स्टिट्यूशन से चाहते क्या हैं, हम क्या अचीव करना चाहते हैं। अभी तक तो है ना ब्रिटेन की जो Government थी वो क्या अचीव करना चाहती थी कि वो यहाँ से जितनी भी प्रॉफिट है वो कमा सके, है ना, और अपने देश में वो क्या कर सके, यहाँ से जितनी भी रिसोर्सेज है वो ले जा सके। लेकिन जब हम खुद रूल करेंगे अपने इंडिया को तो हम ऐसा नहीं चाहेंगे, हम चाहेंगे यहाँ में डेवलपमेंट, सबका विकास सबका साथ, है ना, और सबको मतलब इंक्लूसिव डेवलपमेंट की हम यहाँ पे बात करेंगे। तो हम इस, है ना, कॉन्स्टिट्यूशन से चाहते क्या है, तो इसके लिए Objective Resolution लाया गया। किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। कब? 13 दिसंबर 1946 को। ओके, इसमें फंडामेंटल फिलोसफी, फिलोसफी थी कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर का, है ना। इसमें ये बताया गया कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये इंडिया को क्या डिक्लेयर कर रहा है, इंडिपेंडेंट सॉवरेन रिपब्लिक, है ना, ऐसा बताएगा। मतलब जो ये कॉन्स्टिट्यूशन बनेगी ये पूरी तरीके से sovereign independent republic of India की कॉन्स्टिट्यूशन होगी, मतलब पूरी तरीके से स्वतंत्र होगा, है ना, और हम पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं, ऐसा हम इस कॉन्स्टिट्यूशन से क्या चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं, है ना। इसमें यह भी बताया गया कि कौन से टेरिटरीज जो होंगे वो इंडिया के होंगे, तो वैसे टेरिटरीज जो पहले ब्रिटिश इंडिया के थे, है ना, ब्रिटिशर जिस पर रूल कर रहे थे जितने भी भाग पे, वो सभी क्या होंगे, अब भारत के पार्ट होंगे, है ना। इस ब्रिटिश इंडिया से बाहर भी जो प्रिंसली स्टेट्स हैं या फिर जो भी दूसरे स्टेट्स हैं, है ना, Indian स्टेट्स, या फिर दूसरे ऐसे स्टेट्स जो कि भारत से बाहर है और वो चाहते हैं कि भारत का पार्ट बने, वो सभी में बाद में क्या करेंगे, फेडरेट होके क्या बनाएंगे, यूनियन ऑफ इंडिया बनाएंगे, है ना। और ये यूनियन ऑफ इंडिया क्या होगा, पूरी तरीके से स्वतंत्र होगा, सॉवरेन होगा। ओके, अगर हम तीसरे पॉइंट की बात करें तो जितने भी पावर हैं या फिर जितनी भी अथॉरिटी है जो कि सॉवरेन Indian इंडिपेंडेंट इंडिया को प्राप्त होगी या फिर इसके पार्ट्स को प्राप्त होगी या फिर जो Government के पार्ट्स है उनको प्राप्त होगी, जो भी अथॉरिटी है, जो भी पावर, वो सभी किससे डिराइव होगी? पीपल्स से डिराइव होगी, है ना। जितने भी पावर्स हैं किसी को भी, है ना, वो किसके द्वारा दिए गए हैं? पीपल्स के द्वारा दिए गए हैं। अगर हम बात करें हमारे कैबिनेट में भी, मिनिस्टर्स में भी, तो पीपल्स के द्वारा ही वो इलेक्ट होते हैं, है ना। अगर पीपल्स हैं तो किसी भी पर्सन को इलेक्ट कर सकती है, किसी भी पर्सन को हटा सकती है थ्रू इलेक्शन। तो जितने भी पावर्स या अथॉरिटी है जो सॉवरेन इंडिपेंडेंट इंडिया को प्राप्त होगी या फिर उसको किसी भी ऑर्गन को प्राप्त होगी, किसी भी Government ऑर्गन को प्राप्त होगी, वो किससे डिराइव किया जाएगा? तो पीपल्स से। मतलब जनता का सर्वोपरि रखा है, क्योंकि हम डेमोक्रेसी है। डेमोक्रेसी मतलब है ना, to the people, for the people, है ना, एंड फ्रॉम द पीपल, है ना। तो जनता ही क्या होगी? करता धरता होगी, और जितने भी पावर्स निकल के आएंगे, जो भी पावर्स आएंगे, अथॉरिटी आएगी, वो सभी पीपल्स से ही निकल के आएगी। ओके, इस कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू हम क्या करना चाहते हैं? तो गारंटी देना चाहते हैं या फिर सिक्योर करना चाहते हैं। क्या सिक्योर करना चाहते हैं? जस्टिस, है ना। जस्टिस तीन प्रकार की होती है, social, economical and political justice. हम जितने भी नागरिक हैं भारत के सबको हम देना चाहते हैं, है ना। Social, economic and political justice हम क्या करना चाहते हैं? सभी नागरिक को भारत के हम देना चाहते हैं इस कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू। इसके अलावा इक्वलिटी देना चाहते हैं, स्टेटस ऑफ अपॉर्चुनिटी देना चाहते हैं, है ना, and before the law, freedom of thought, expression, belief, faith, worship, vocation, association and action, subject to law and public morality. ये सभी हम क्या करना चाहते हैं इस कॉन्स्टिट्यूशन के माध्यम से अपने नागरिकों तक पहुंचाने की, है ना, उम्मीद रखते हैं, और यही ऑब्जेक्टिव है हमारा इस कॉन्स्टिट्यूशन का, ऐसा हम डिक्लेयर करते हैं या फिर, है ना, बताते हैं। नेक्स्ट है एडिक्वेट सेफगार्ड देने की बात कही जा रही है, है ना, कि इस कॉन्स्टिट्यूशन के माध्यम से हम क्या करेंगे, सेफगार्ड प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि माइनॉरिटीज जो थे या फिर बैकवर्ड्स थे, ट्राइबल एरिया में जो पीपल रहते थे, उनका बहुत ही शोषण हुआ, है ना, और बहुत ही पिछड़ेपन में वो चले गए, है ना, depressed class and other backward class, बहुत पिछड़ेपन में चले गए। तो इनको मेन स्ट्रीम तक लाने के लिए क्या ज़रूरत थी, इनको सेफगार्ड प्रोवाइड करने की ज़रूरत थी। अगर हम इनको कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड नहीं प्रोवाइड करते तो इनकी, है ना, दशा जो है ना और ख़राब हो जाती, जो कि एक डेमोक्रेसी के लिए क्या थी, बहुत ही बुरी बात थी, है ना, क्योंकि डेमोक्रेसी बात करती है सबकी इक्वलिटी की, है ना। तो इनको इक्वलिटी प्रोवाइड करने के लिए इनको अलग से सेफ गार्ड प्रोवाइड करने की बात कही गई कि हम इस कॉन्स्टिट्यूशन के माध्यम से जितने भी दबे कुचले वर्ग हैं उन सभी को हम क्या करेंगे, सेफ गार्ड प्रोवाइड करेंगे ताकि वो मेन स्ट्रीम तक आ सके। ओके, ये बताया गया कि जो इंटीग्रिटी एंड सॉवरेनिटी है, अखंडता जो है भारत की, वो हमेशा से मेंटेन्ड रहेगी, है ना, ऐसा बताया गया इस Objective Resolution के माध्यम से। ओके, और हम वर्ल्ड पीस की क्या करते हैं, प्रमोशन करते हैं। हम कभी भी लड़ाई झगड़ा हिंसा वगैरह की हम प्रमोशन नहीं करते, हम प्रमोशन करते हैं वर्ल्ड पीस की, वसुधैव कुटुंबकम की, है ना। ये बातें बताई गई कि हम इस कॉन्स्टिट्यूशन से क्या करना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं। ये बात कहाँ बताई गई, तो Objective Resolution में बताई गई, जिसे जवाहरलाल नेहरू ने तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को Constituent Assembly के सामने रखा। इस रेजोल्यूशन को अडॉप्ट कर लिया गया बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को, है ना। और यही जो Objective Resolution है, यही आपको अभी मॉडर्न जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें प्रियम्बल के रूप में आपको देखने को मिलता है। तो क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं, which is the modified version of objective resolution, तो वो प्रियम्बल है। ओके, अभी प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल जो है वो मॉडिफाइड वर्जन है किसका, Objective Resolution जो लाया गया था Constituent Assembly में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें इंडिपेंडेंस एक्ट हमने देखा 1947 में, Constituent Assembly तो बन गई थी 1946 में ही, लेकिन हमारा देश कब आज़ाद हुआ, 1947 में। 1947 में जब आज़ाद हुआ तो वहाँ पे एक इंडिपेंडेंस एक्ट लाई गई थी माउंटबेटन जब वाइसरॉय थे उनके द्वारा। तो जब Constituent Assembly पहले बन गई थी तो पहले बनी तो वो तो है ना, अभी तो ब्रिटिश का रूल ही था, है ना। जैसे ही इंडिपेंडेंट होती है हमारी कंट्री उन्नीस सौ सैंतालीस को, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो सत्ता किसके ऊपर आ जाता है, भारतीयों के हाथ में आ जाता है, है ना, ब्रिटेन से। तो इंडिपेंडेंस एक्ट ने क्या प्रभाव डाला Constituent Assembly में, Constituent Assembly में क्या क्या चेंजेस लाए। ओके, पहला चेंजेस जो देखने को मिलता है वो पूरी तरीके से Constituent Assembly अब क्या बन, बन गई, सॉवरेन बॉडी हो गई। क्योंकि पहले 1946 में तो ब्रिटिश का रूल था भारत में, तो वो किसके अंतर्गत काम कर रही थी, ब्रिटेन Government के। भले इंडिपेंडेंट थी, हम अपने हिसाब से बना रहे थे, लेकिन रूल किसका था, ब्रिटेन का था, है ना। तो हम पूरी तरीके से सॉवरेन बॉडी उस समय नहीं थे, लेकिन जैसे ही इंडिया इंडिपेंडेंट हो जाता है तो क्या हो जाता है, हम पूरी तरीके से सॉवरेन बॉडी बन जाते हैं। Constituent Assembly क्या हो जाती है, पूरी तरीके से स्वतंत्र बॉडी एक बन जाती है, है ना, ताकि ये क्या कर सके, एक कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण कर सके। ओके, दूसरा जो चेंजेस होता है जो कि इंडिपेंडेंस एक्ट के द्वारा देखने को मिलता है वो क्या, पहले तो क्या था, अब ब्रिटिश रूल हो रहा था, जो भी एक्ट होते थे वो कहाँ से बन के आ जाते थे, ब्रिटेन की पार्लियामेंट से आ जाते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं था, अब तो हम इंडिपेंडेंट हो गए थे, अब तो हमें वो छोड़ के चले गए थे, है ना। तो अब जो लेजिस्लेटिव बॉडी का काम होगा, जो एक्ट बनाने पड़ेंगे, कानून बनाने पड़ेंगे, वो कौन बनाएगा? तो जो Constituent Assembly है वही क्या बनाएगी, कानून भी बनाएगी। ओके, ये दो दिन अलग अलग काम करती थी, है ना। एक दिन अगर ये Constituent Assembly काम करती थी तो दूसरे दिन ये लेजिस्लेटिव, है ना, विधिक बॉडी की, है ना, विधिक जो अंग होता है उसकी काम ये करती थी, है ना। जिस दिन ये Constituent Assembly का काम करती थी, असेंबली मतलब कॉन्स्टिट्यूशन का फ्रेम करने का काम करती थी, उस दिन प्रेजाइड किया जाता था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। और जिस दिन ये लेजिस्लेटिव बॉडी के रूप में काम करती थी उस दिन प्रेजाइड किया जाता था जी बी मालवंकर के द्वारा। और ऐसा सिलसिला कब तक चला? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जब तक कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार नहीं हो गया। ओके, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार हो गया था। ओके, भले बाद में इम्प्लीमेंट कब हुआ, 26 जनवरी 1950 को, ये हम देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन में, है ना। मुस्लिम लीग जैसे इंडिपेंडेंट हुआ, है ना, इंडिपेंडेंस एक्ट के माध्यम से क्या बताया गया कि भारत को दो भाग में तोड़ा जा रहा है, है ना। पहला भाग भारत होगा, दूसरा पाकिस्तान होगा। पाकिस्तान का डिमांड कौन कर रहा था? मुस्लिम लीग। जैसे ही इंडिपेंडेंट हुआ, इंडिपेंडेंस एक्ट आया, तो भारत और पाकिस्तान दो भाग में बट गया। तो मुस्लिम लीग किधर चली गई? पहले Constituent Assembly का ये पार्ट थी, लेकिन जैसे ही भारत विभाजित हुआ, मुस्लिम लीग कहाँ चली गई? अपने कॉन्स्टिट्यूशन का फ्रेम करने के लिए वो चली गई, है ना, अलग एक Constituent Assembly बना लिया, है ना। जो टोटल स्ट्रेंथ थी असेंबली की ये 299 हो गई, पहले कितनी थी? 389 थी। ओके, है ना। जिसमें अगर Indian प्रोविंसेस से बात करें तो दो सौ छियानवे लोग थे, हमने देखा था 294, 11 प्रोविंसेस से थे और 4 कहाँ से थे? आपके चीफ कमिश्नरीज से थे। तो अब ये घट के कितने हो गए? दो सौ उनतीस, टू ट्वेंटी नाइन। प्रिंसली स्टेट से जो मेंबर्स की संख्या थी Constituent Assembly में वो पहले तिरानवे थी, लेकिन कुछ ऐसे जो प्रिंसली स्टेट थे जो पाकिस्तान में ही मर्ज हुए, तो वहाँ से वाले जो मेंबर होंगे वो तो पाकिस्तान की Constituent Assembly में चले जाएंगे। तो इनकी संख्या घट के कितनी हो गई? 70 हो गई। तो 229 प्लस 70 कितना हो गया? 299। ओके, तो 389 से घट के जो Indian Constituent Assembly में जो संख्या थी मेंबर्स की वो कितनी हो गई? 299। ओके, दूसरे जो फंक्शन जो परफॉर्म किए गए Constituent Assembly के द्वारा, है ना, कॉन्स्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के अलावा वो क्या क्या थे? तो पहला जो रेटिफिकेशन किया गया इंडियाज मेंबरशिप का कॉमनवेल्थ में। कॉमनवेल्थ हमने बनाया, बताया कि एक ग्रुप है जिसमें वैसे कंट्रीज इसके मेंबर हैं जो पहले कभी भी ब्रिटिश के कॉलोनी रह चुके हैं। तो उसके मेंबरशिप के रूप में रेटिफिकेशन जो था मई 1949 में, वो किसने किया? Constituent Assembly ने ही ये मेंबरशिप को रेटिफाइड किया। ओके, Constituent Assembly ने नेशनल फ्लैग को अडेप्ट अडॉप्ट किया, जो अभी हमारा तिरंगा देखने को मिलता है, इसका एडप्शन हमारे Constituent Assembly के द्वारा ही किया गया था। कब किया गया था? 22 जुलाई 1947 को। Constituent Assembly ने ही नेशनल एंथम जो हमारा है उसे अडॉप्ट किया, कब? 24 जनवरी 1950 को। ओके, इसने अडॉप्ट किया नेशनल सॉन्ग्स को, है ना, जो कि हमारा हमारा नेशनल सॉन्ग है उसको भी 24 जनवरी 1950 को अडॉप्ट किया गया, है ना। और Constituent Assembly डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को पहला प्रेसिडेंट भारत का इलेक्ट किया 24 जनवरी 1950 को ही। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें Constituent Assembly की, तो टोटल 11 सेशन इसमें हुए, है ना। 2 साल 11 महीने 18 दिन इस सेशंस को करने में लगे, है ना। तो क्वेश्चन आता है तो ये आंसर रहेगा 2 साल 11 महीने 18 दिन लगे Constituent Assembly को कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में। और टोटल कितने सेशंस करने पड़े? 11 सेशंस करने पड़े। ओके, जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे, है ना, उन्होंने कम से कम 60 कंट्रीज के जो कॉन्स्टिट्यूशन थे उनको पूरी तरीके से खंगाला, है ना। उनको देखा कि इन जो कॉन्स्टिट्यूशंस में है इनमें क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम अडॉप्ट कर सकते हैं ताकि हम, है ना, अ, मतलब बहुत ही अच्छे कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण कर सकें। इसके लिए हमें क्या करनी पड़ती है, हम देखिए किसी भी चीज़ों की अगर हम, अ, तैयारी भी अगर कर रहे हैं, अगर हम सिविल सर्विसेज की भी तैयारी कर रहे हैं, तो हम 2-3 बुकों को देखते हैं, उनके निचोड़ देखते हैं, है ना। उसके बाद जो चीज़ें होती है उसकी हम एक, है ना, इंटीग्रेटेड नोट बनाते हैं, है ना। उन 2-3 किताबों से जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं उनको मिला के हम क्या करते हैं, नोट्स बनाते हैं। तो वैसे ही सेम यहाँ पे चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली कि, है ना, जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे इन्होंने कम से कम 60 कंट्रीज के कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ा, उनको समझा और उसके बाद उनमें जो जो अच्छी चीज़ें थी उनको मॉडिफाई, ऐसा नहीं कि पूरी तरीके से ले लिया, उनको मॉडिफाइड भी किया, क्योंकि उनके समाज अलग है, उनके पूरी तरीके से कंट्री अलग है, हमारी अलग है, है ना। हमारी जो, अ, सोशियो इकोनॉमिक, अ, कल्चरल, अ, जो डाइवर्सिटी है वो उनसे बिल्कुल भिन्न है। तो उनमें मॉडिफिकेशन के साथ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या किया, उन जो प्रोविजंस थे उसको अडॉप्ट किया। ओके, और इस कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट किया गया, लगभग 114 दिन लगे ड्राफ्ट करने में इस कॉन्स्टिट्यूशन को, है ना। और जो टोटल खर्चा आया कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में वो था चौंसठ लाख का, चौंसठ लाख रुपए का खर्चा यहाँ पे देखने को मिला। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें 24 जनवरी 1950 को Constituent Assembly का फाइनल सेशन होता है, है ना। इन कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूशन, Constituent Assembly जो होती है पूरी तरीके से ख़त्म नहीं होती है। कॉन्स्टिट्यूशन निर्माण का तो इसका काम खत्म हो जाता है, लेकिन हमने देखा था क्या 1947 के एक्ट से क्या परिवर्तन हुआ था Constituent Assembly में कि ये दो रोल निभा रही थी, एक रोल कॉन्स्टिट्यूशन निर्माण का, दूसरा लेजिस्लेटिव वर्क का। तो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का वर्क तो इनका खत्म हो गया, तो तो Constituent Assembly का नाम इनका खत्म हो गया। लेकिन यही Constituent Assembly क्या थी, प्रोविंशियल प्रोविजनल पार्लियामेंट के रूप में काम करती रही। कब तक? 26 जनवरी 1950 तक, जब तक हमारा नया संविधान लागू नहीं हो गया। और 1950 के बाद फिर नई पार्लियामेंट की फॉर्मेशन हुई और पहला जनरल इलेक्शन हुआ उन्नीस सौ इक्यावन बावन के में, है ना, और पार्लियामेंट हमारी देखने को मिली। ओके, इस वीडियो में इतना ही, है ना। इसके जो नेक्स्ट जितने भी टॉपिक्स हैं वो हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। तो थैंक यू।